हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि ऑनलाइन फॉर्म के लिए पोर्टल यहां पर लॉन्च कर दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों यहां पर ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे भर पाएंगे इसकी जानकारी इस वीडियो में देंगे। इसी के साथ दोस्तों एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि यहाँ पर विवाह प्रमाण पत्र जो जरूरी किया गया था अब वो आपका जरूरी नहीं है। आप विवाह प्रमाण पत्र के जगह में और भी अन्य दस्तावेज दे सकते हैं। तो कौन कौन सा दस्तावेज आप दे सकते हैं इसके संबंध में कंप्लीट निर्देश यहाँ पर जारी किया गया है। तो विवाह प्रमाण पत्र के जगह में आप कौन सा दस्तावेज प्रस्तुत कर सकते हैं, आइए इसके निर्देश के माध्यम से जो आदेश जारी किया गया है, विशेष सूचना जारी किया गया है, उसके माध्यम से आपको बताते हैं। तो बने रहिएगा दोस्तों वीडियो में अंतिम तक। चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम आज का अपने ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों विवाह प्रमाण पत्र को लेकर जो यहाँ पर सूचना जारी किया गया है, चलिए उसकी जानकारी आपको पहले देते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको बताएंगे इसके ऑफिशियल पोर्टल पर आप कैसे जा सकते हैं और इसमें आप ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर पाएंगे इसकी भी जानकारी आपको देंगे। साथ ही साथ ऑनलाइन फॉर्म आप कब तक भर सकते हैं इसकी भी जानकारी आपको देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे कि महिला एवं बाल विकास विभाग की ओर से यहाँ पर यह जारी किया गया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे प्रति में कलेक्टर जिला समस्त छत्तीसगढ़ को यहाँ पर संबोधित करते हुए ये जारी किया गया है। ठीक है, इसमें यहाँ पर आप देख पाएंगे विषय है इसका mahtari vandana yojana अंतर्गत प्राप्त किए जाने वाले दस्तावेज। तो महतारी वंदन योजना के अंतर्गत जो प्राप्त किए जाने वाले हैं दस्तावेज, उसी के संबंध में यहाँ पर इसे बताया गया है, यहाँ जारी किया गया है। यह इसका मुख्य यहाँ पर विषय है। और जिसमें यहाँ पर आप देख पाएंगे विषयांतर्गत लेख है कि mahtari vandana yojana अंतर्गत विवाहित महिला की पात्रता निर्धारित की गई है और महिला के विवाहित होने की पुष्टि के अंतर्गत यहाँ पर निम्नलिखित दस्तावेज प्राप्त किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर विवाहित है इसकी पुष्टि के लिए जो विवाह प्रमाण पत्र लग रहा था उसके जगह में दोस्तों आप ये सभी दस्तावेज अब प्रस्तुत कर सकते हैं। आपके लिए विवाह प्रमाण पत्र देना ही जरूरी नहीं है। यहाँ पर स्पष्ट रूप से आप देख पाएंगे पुष्टि के अंतर्गत निम्नलिखित दस्तावेज प्राप्त किए जा सकते हैं। अब कौन कौन से दस्तावेज है, तो यहाँ पर अगर आपके पास विवाह प्रमाण पत्र है तो आप विवाह प्रमाण पत्र ही संलग्न कीजिए, और विवाह प्रमाण पत्र नहीं है तो ऐसी स्थिति में आप अपने राशन कार्ड भी प्रस्तुत कर सकते हैं, या फिर आधार कार्ड प्रस्तुत कर सकते हैं, या फिर मतदाता परिचय पत्र प्रस्तुत कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर आप अपने निवास प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत कर सकते हैं, या फिर ग्राम पंचायत या वार्ड या पार्षद द्वारा जारी प्रमाण पत्र भी यहाँ पर आप प्रस्तुत कर सकते हैं। तो इन सभी में से दोस्तों कोई सा भी एक भी डॉक्यूमेंट आपके पास है तो आप इसे प्रस्तुत कर सकते हैं और बड़ी ही आसानी से आप mahtari vandana yojana के अंतर्गत फॉर्म भर सकते हैं। तो यही कमेंट हमें सबसे ज़्यादा आ रहा था विवाह प्रमाण पत्र को लेकर, तो यहाँ पर इसका भी सोल्यूशन यहाँ पर निकल गया है, आप देख पाएंगे। ठीक है, इसी के साथ यहाँ पर नीचे और भी जानकारी दी गई है, देख पाएंगे यदि उपरोक्त में से कोई भी दस्तावेज उपलब्ध न हो तो विवाहित महिला द्वारा स्वघोषणा शपथ पत्र प्रस्तुत किया जा सकता है। तो स्वघोषणा शपथ पत्र क्या है, ये आप कैसे प्रस्तुत कर सकते हैं, स्वघोषणा प्रमाण पत्र आप भर कैसे सकते हैं, इसके ऊपर दोस्तों हमने डिटेल्ड वीडियो बना ही रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक हम दे देंगे, आप वहां से कंप्लीट देख सकते हैं और स्वघोषणा प्रमाण पत्र भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसकी भी जानकारी हमने दे दी है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर दूसरे पॉइंट पर बताया गया है कि यदि महिला हितग्राही के पास मोबाइल नंबर नहीं है तो इसके स्थान पर हितग्राही के द्वारा राशन कार्ड की छाया प्रति आवेदन पत्र के साथ अनिवार्यतः प्रस्तुत किया जाना होगा। तो यहाँ पर सब बहुत से ऐसे होते हैं जिनके यहाँ मोबाइल नंबर नहीं होता है, तो ऐसे स्थिति में आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। मोबाइल नंबर ना होने की स्थिति में यहाँ पर आप राशन कार्ड की छाया प्रति को प्रस्तुत कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये अधिसूचना, ये सूचना जो है जारी किया गया है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट था आप सभी हितग्राहियों को बताना, क्योंकि सबसे ज़्यादा कमेंट हमें इसी के ऊपर आ रहे थे कि यहाँ पर हम फॉर्म नहीं भर पाएंगे, बहुत कम ही हितग्राही है जिनको इसका लाभ मिल पाएगा। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से इसकी पुष्टि के लिए आप ये सभी दस्तावेज आप दे सकते हैं, कोई सा भी एक दस्तावेज आपके पास तो जरूर होगा ही, तो आप दे सकते हैं। और इनमें से अगर एक भी दस्तावेज नहीं है तो ऐसी स्थिति में आप यहाँ पर स्वघोषणा शपथ पत्र भी प्रस्तुत कर सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। चलिए अब इसके ऑनलाइन पोर्टल के बाद विषय में चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए जो पोर्टल जारी किया गया है उसमें अगर आप जाना चाहते हैं तो इसके लिए सिंपली से आपको कोई सा भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है। इसके बाद सर्च बार में देखिए यहाँ पर mahtari vandana yojana C G state dot G O V dot in आप सिंपली से ऐसे सर्च कर सकते हैं। अब जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, चलिए थोड़ा सा जूम करके आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे सी जी गवर्नमेंट यहाँ पास लिखा रहेगा और साथ ही साथ यहाँ पर mahtari vandana yojana C G state dot G O V dot in लिखा है। जस्ट नीचे में यहाँ पर महतारी वंदन योजना लिखा गया है, ठीक है। तो सिंपली से इस महतारी वंदन योजना पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही यहाँ पर आप इसमें क्लिक करते हैं देखेंगे महतारी वंदन योजना के अंतर्गत जो ऑफिशियल पोर्टल जारी किया गया है वो यहाँ पास ओपन होकर आ जाता है, जिसमें सबसे ऊपर में यहाँ पास महतारी वंदन योजना लिखा हुआ है, जिसमें सशक्त महिला मजबूत प्रदेश यहाँ पर, और साथ ही साथ यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको और भी जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं वार्षिक वृत्ति सहायता विवाहित महिलाओं को यहाँ पर बारह हजार रुपये इस योजना के अंतर्गत मिलेगा, जिसकी जानकारी हमने आपको पहले भी कई वीडियो में दे ही चुके हैं। इसी के साथ यहाँ पर आप आएंगे तो बहुत सारी जानकारी इसमें दी गई है, जिसमें यहाँ पर कुल प्राप्त आवेदन, तो यहाँ पर जितने भी आवेदन भरे जाएंगे उसे आप यहाँ पर क्लिक करके आप देख पाएंगे। आज से इसका फॉर्म आप भर सकते हैं। और इसी के साथ यहाँ पर कुल प्राप्त आपत्तियां होगी उसकी भी जानकारी आप यहाँ से इसके ऑफिशियल पोर्टल से ले सकते हैं। साथ ही साथ कुल पात्र आवेदक होंगे उसकी भी जानकारी आप यहां से देख पाएंगे, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों इस पोर्टल में अगर आप थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको एक थ्री लाइन देखने के लिए मिल जाएगा। इस थ्री लाइन पर आप क्लिक करके बहुत अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखेंगे बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर ओपन होकर आ जाते हैं, जिसमें यहाँ पर इसके मुख्य पृष्ठ की जानकारी आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके साथ आप आवेदन भरते हैं तो आपके भुगतान की स्थिति, आपका पैसा आया है कि नहीं, आप यहाँ से भी चेक कर पाएंगे। तो कैसे चेक कर पाएंगे, क्योंकि आठ मार्च से यहाँ पर पहला किस्त यहाँ पर इसका रिलीज किया जाएगा। तो इसकी भी जानकारी के लिए हम एक अलग से वीडियो बनाकर आपको बताएंगे, आपका पैसा आएगा तो आप कैसे पता कर पाएंगे इसके बारे में, ठीक है।
साथ ही साथ यहाँ पर सामान्य प्रश्न है इसके संबंध में वो यहाँ से देख पाएंगे। इसी के साथ यहाँ से आप इसके जो आवेदन पत्र है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों ये आवेदन पत्र आप डाउनलोड करते हैं तो आप ये आवेदन पत्र कैसे भर सकते हैं, चलिए ओपन करके भी आपको दिखाते हैं। तो देख पाएंगे ये आवेदन पत्र आपको भरना होगा। तो ये आवेदन पत्र कैसे भरना है इसके ऊपर हमने पहले ही वीडियो डिटेल्ड बना रखी है, ठीक है। तो ये आवेदन पत्र आप भर सकते हैं हमारा वीडियो देखकर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक हमने दे दिया है, वहां से आप इसका आवेदन पत्र कैसे भर सकते हैं वो वीडियो देखकर आप आसानी से भर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आपको शपथ पत्र का भी PDF दे दिया गया है, आप ये भी डाउनलोड करके भर सकते हैं। इसके ऊपर भी हमने पहले ही कंप्लीट वीडियो बना दी है। इसी के साथ यहाँ शासन द्वारा जो जारी आदेश है इसके संबंध में भी हमने पिछले वीडियो में इसकी भी जानकारी आपको दे दी है। तो कुछ इस प्रकार से इस वेबसाइट के माध्यम से ये सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आप नीचे आते हैं इस पोर्टल में तो यहाँ पर आपको और भी अधिक जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें दोस्तों यहाँ पर योजना के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, इसे आप अच्छे से रीड कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो समाचार घोषणाएं हैं उसमें दोस्तों यहाँ पास कुछ फ्लैश हो रही है, जिसमें आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पास बहुत अधिक जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें दोस्तों यहाँ पास आप देख पाएंगे समाचार घोषणाएं में यहाँ पास स्पष्ट रूप से mahtari vandana yojana का घोषणा गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया है, ये यहाँ पर दी गई है। साथ ही साथ आप नीचे देखेंगे तो सेकंड पॉइंट में बताया गया कि आम जनता के लिए ऑनलाइन आवेदन दिनांक पाँच दो दो हज़ार चौबीस से, मतलब कि आज ही की डेट से आप इसमें दोपहर बारह बजे से शुरू कर दी जाएगी, ठीक है। तो जैसे ही दोस्तों दोपहर के बारह बजे यह फॉर्म प्रारंभ किया जाता है तो फॉर्म कैसे भरेंगे इसके ऊपर कंप्लीट वीडियो आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ये वीडियो दोपहर बारह बजे के बाद देख रहे होंगे तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसी पोर्टल से यहाँ पर आप ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो ऐसे में आपको घबराना नहीं है बिल्कुल भी, आप ऑफलाइन फॉर्म भी जमा कर सकते हैं। ऑफलाइन फॉर्म जस्ट हमने अभी आपको डाउनलोड करके और ओपन करके भी दिखाया है, ठीक है। तो इन सब का लिंक यहाँ पास और इस वेबसाइट का लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से ये सभी जानकारी आसानी से प्राप्त भी कर सकते हैं। तो अगर आपके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो आप ऑफलाइन फॉर्म ही भरिए, लेकिन जिनके पास इंटरनेट की सुविधा है वो सभी यहाँ पास ऑनलाइन माध्यम से स्वयं से भी फॉर्म भर सकते हैं। तो फॉर्म कैसे भरना है इसके ऊपर भी एक डिटेल्ड वीडियो जल्द ही आ जाएगा, ठीक है। इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। बस आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, ताकि हम जैसे ही इसका ऑनलाइन फॉर्म भरने के ऊपर वीडियो लाए तो आपको तुरंत उसकी जानकारी मिल सके। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को आगे अन्य हितग्राहियों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, ताकि सबको इसकी जानकारी प्राप्त हो सके। तो ये थी दोस्तों mahtari vandana yojana को लेकर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जिसे आपको जानना काफी इंपॉर्टेंट था, इसलिए दोस्तों हम आपके लिए ये वीडियो लाए हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि इस योजना के लिए आप फॉर्म बीस फरवरी तक भर सकते हैं। तो कैसे भरेंगे जल्द ही वीडियो आ जाएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को आगे शेयर भी कीजिएगा। चलिए अब फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो लेकर, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।